सबसे बहले तारवस से वाल को अच्छी तरह क्लीन करेंगे उसके बाद बाटा ब्रश या सूज पॉलिश ब्रश से वाल पर जमिन धूल मट्टी को साप करेंगे क्रॉप नमर एक को एब्रो टेप की मदद से वाल पर होल करेंगे इस तरह से प्रिंड को नीचे से उपर की ओवर रोल करेंगे पीछे का रिलीज पेपर निकालेंगे और प्रिंड को वाल पर अपलाई करेंगे इस तरह से इस पन से दबाएंगे पन से अच्छी तरह दबा देंगे प्रिंट के उपर पानी का स्प्रेय करेंगे पन से अच्छी तरह दबा देंगे पन से अच्छी तरह दबा देंगे क्रॉप नंबर दो को भी एब्रो टेप से वाल पर होल्ड करेंगे क्रॉप नंबर दो को क्रॉप नंबर एक से मेच करेंगे और एब्रो टेप लगा कर वाल पर होल्ड कर देंगे क्रॉप नंबर दो को भी निचे से उपर की तरह रोल करेंगे रिलीज पेपर निकालेंगे और क्रॉप को मेच करते हुए प्रिंट को वाल पर अपलाई करेंगे स्पंज से दबा देंगे प्रिंट में एर बबल होगा उसे तारबस से फोड़ देंगे और इस्पं से अच्छी तरह दबा देंगे प्रिंट पर पानी का स्प्रे करेंगे और इस्पं से अच्छी तरह दबा देंगे उपर का एब्रो टेप निकाल देंगे प्रिंट में एर देंगे प्रिंट मेंढे